सो गाइज आज की इस वीडियो में हम जो है IR testing करने वाले हैं, वो भी यहाँ पे 18650 में जितनी भी हमारे पास लिथियम बैटरीज हैं, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, कोई 1200 mAh में है, कोई 2000 mAh में है, कोई 2600 mAh में है, तो कोई 2500 mAh में है। तो यहाँ पे जो है गाइज आज जो है हमारे पास एक IR testing की मशीन है। आपको पता होगा जितना कम IR होता है उतना ही हमारी battery जो है वो बेटर परफॉर्म करती है। तो इस वीडियो में गाइज आज जो है हम IR को टेस्ट करेंगे। देख सकते हैं 2500 mAh भी हमारे पास। मैं आपको यहाँ पे चारों battery का यहाँ पे IR test करके दिखाऊंगा। और साथ ही साथ गाइज अगर आपको ये lithium battery परचेज करनी है तो आपको जो है व्हाट्सअप नंबर दिख रहा है, डायरेक्टली वहां से जाके कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप जो है हमारी वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं, वहां से आपको ये जो है बैटरीज वगैरह मिल जाएंगी। और मशीन की रिक्वायरमेंट रहती है अगर आपको, तो आप व्हाट्सअप पे कॉन्टैक्ट करके मशीन भी ले सकते हैं, लेकिन इसकी जो कॉस्टिंग है वो थोड़ी सी ज़्यादा रहती है, लगभग 2-3 हज़ार रुपए के आसपास। तो अगर आपको परचेज करनी है तो बता देना। बाकी चलो अब यहाँ पे जो है एक बार IR को टेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है बेसिकली जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती है उसमें IR testing होती ही होती है, उसके बाद ही जो सेल है वो battery पैक के लिए यूज किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं इसको ऑन कर देता हूँ। यहाँ पे एक सिंगल बटन में यहाँ पे जो है ऑन हो जाती है। एक साइड में आपको जो यहाँ पे वोल्टेज दिखेगी और दूसरी साइड में आपको यहाँ पे IR दिखेगा। ठीक है, तो चलो अब मैं जो है एक battery को इसमें सेट करता हूँ, मतलब इसमें लगाता हूँ battery को, और उसके बाद देखते हैं कि यहाँ पे जो है हमारी जो IR है वो कितनी निकल के आती है। जितनी आपकी battery बेटर होगी, मतलब जितनी बढ़िया क्वालिटी की battery होगी, अगर बेकार क्वालिटी है तो IR उसमें आपको मिलेगा बहुत ही ज़्यादा, लगभग 50-60 के आसपास। लेकिन जो बेस्ट battery होगी उसका IR आपको जो है वो मैं आपको अभी दिखा दूंगा। चलो यहाँ पे जो है सबसे पहले मैं यहाँ पे सबसे बेस्ट battery लगाने वाला हूँ 2600 mAh की। 2600 mAh की जो battery है गाइस अभी हमारे पास स्टॉक में भी आने वाली है। अगर आप रिक्वायरमेंट करते हैं व्हाट्सएप पे या फिर कॉन्टैक्ट करते हैं इस वीडियो में, मतलब कमेंट करते हैं, तो उस पर भी हम जो है एक वीडियो बना देंगे और अवेलेबल भी हो जाएगी। ठीक है, तो चलो मैं जो इसको एक बार लगा देता हूँ। लगाने के बाद इसमें देखते हैं कि आखिर यहाँ पे इसकी वोल्टेज कितनी दिखाता है और यहाँ पे इसका IR कितना दिखाता है। तो यहाँ पे आप गाइस देख सकते हैं 3.7 वोल्ट की battery हमारी है, डेफिनेटली वो उतना ही दिखा रहा है। और यहाँ पे जो इसका IR निकल के आता है वो है यहाँ पे 23। ठीक है, तो यहाँ पे 25 से नीचे का जितना भी IR होता है वो सबसे बेस्ट होता है। 25 से नीचे के जितने भी सेल होते हैं, अगर उनका IR यहाँ पे 25 से नीचे नीचे है, ऐसे एक तरीके से 20, 19, 24, 23 या फिर 15, 12 यहाँ तक भी IR चले जाता है अगर नेक्स्ट क्वालिटी की battery होती है तो। ठीक है, यहाँ पे जो है बहुत बढ़िया क्वालिटी की battery मैंने इसमें लगाई थी। अब यहाँ पे 1200 mAh की battery लगाते हैं, ये भी डेफिनेटली पूरी की पूरी ओरिजिनल रहने वाली है। तो चलो इसको भी मैं एक बार जल्दी से लगा के देखता हूँ कि आखिर इसमें IR कितना मिलता है हमें। और यहाँ पे जो है 3.94 वोल्ट यहाँ पे हमें शो कर रहा है और यहाँ पे जो IR है इसका वो 31 है। ठीक है, तो अभी आप यहाँ पे जो है चेक कर सकते हैं कि यहाँ पे 1200 mAh की जो battery है वो 100% ओरिजिनल होने के बाद भी कितना IR यहाँ पे आपको जो है निकाल के दे रही है। तो यहाँ पे जो है बढ़िया और बेस्ट battery लगाने का एक ही पर्पस होता है, मतलब अगर आप mAh बढ़ा रहे हैं battery के तो उसका IR बढ़ जाता है, मतलब घट जाता है और बेस्ट क्वालिटी में battery आपको देखने के लिए मिलती है। तो यहाँ पे 1200 mAh की हमने चेक कर लिया। अब यहाँ पे एक बार 2500 mAh भी लगा के देख लेता हूँ मैं कि 2500 का IR हमें जो है कितना देखने के लिए ये मिलता है। तो चलो मैं एक बार यहाँ पे जो है इसको भी कनेक्ट करता हूँ। ये होंगली का रहने वाला है हमारे पास 2500 mAh, और इसके मैं एक्चुअल क्वालिटी में आपको बताता हूँ। एक्चुअल में ये 2500 mAh तो नहीं है, ये इसका अप्रोक्स में आपको जो है 2200 mAh के आसपास आपको इसमें जो है कैपेसिटी निकल के आएगी। तो अभी यहाँ पे इसका IR अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ तो 51 IR है इसका, मतलब ये वाली जो battery है ये एक तरीके से अच्छी battery नहीं है। 2500 mAh लिखा हुआ है लेकिन यहाँ पे इसमें 2500 mAh इसमें है नहीं, ठीक है। मतलब अंदर से जो कैपेसिटी है वो 2500 mAh की इसमें जो है आपको नहीं देखने के लिए मिलती है, जबकि आपको 2600 mAh की जो battery थी उसका जो IR है वहां पे वो 23 दिखाया है, जो कि बेस्ट है। तो ये थी गाइज आज की एक छोटी सी वीडियो, I hope so आपको काफी यूजफुल लगी होगी। और बाकी आप जो है जो भी सामान वगैरह परचेज करना है, आपको battery वगैरह परचेज करनी है तो जाओ जाके हमारी साइट को विजिट कर लो, लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन पार्ट में। बाकी व्हाट्सअप नंबर है, वहां पे जाके कॉन्टैक्ट कर लो तो आपको वहां पे भी चीजें मिल जाएंगी। तो जाओ जाके चेकआउट करो।